बालों को लेकर अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है, जैसे बालों का झड़ना, समय से पहले बालों का सफ़ेद हो जाना, बालों में रूसी हो जाना, तो आज इस रेमेडी से हम बालों की हर एक समस्या का समाधान करने वाले हैं। तो चलिए इसे बनाना कैसे है ये देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पर एक प्याज ले लेना है। तो प्याज आपको बिल्कुल रेड कलर की ही लेनी है, जितना रेड हो सके उतने उतना रेड कलर का आप यहाँ पर प्याज लेंगे और इसे हम कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं कट कर ले रही हूँ, आगे और पीछे का पोर्शन आपको कट करना है और इसका जो पतला वाला छिलका होता है ऊपर का, उसे आपको छिलके इसे बारीक बारीक टुकड़ों में आपको कट कर लेना है। प्याज में सल्फर की मात्रा होने के कारण बालों के लिए यह बहुत ही कारगर होता है। तो प्याज को हमने यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें दूसरी इंग्रेडिएंट लेना है एलोवेरा के पत्ते। तो यहाँ पर आप कोशिश करें कि आप फ्रेश ही पत्ता लें। अब इसे हमको पूरी तरह से मतलब इसका पल्प नहीं निकालना है, हम इसे ग्रीन पत्तों के साथ ही कट करके डालेंगे। बस साइड से इसके जो कांटे हैं उसे आप इसे निकाल लेंगे और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। एलोवेरा में विटामिन ए, विटामिन ई और विटामिन बी होते हैं। साथ ही इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम जैसे प्रॉपर्टी पाई जाती है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। एलोवेरा बालों को झड़ने से भी रोकता है। अगर आपके बाल बेजान ड्राई हो गए हैं तो अगर आप एलोवेरा का रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आपके बाल सिल्की एंड शाइन हो जाएंगे। तो इस तरह आपको एलोवेरा को बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं सबसे पहले विटामिन ई की दो कैप्सूल। विटामिन ई की कैप्सूल में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि हमारे डैमेज हेयर को रिपेयर करने में हेल्प करता है। विटामिन ई हमारे ड्राई, फिजी, डैमेज बालों को ठीक करने में भी हेल्प करता है और अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो उसे भी ये कंट्रोल करता है। अब यहाँ पर हमें ले लेना है कैस्ट्रॉल ऑयल ले लेना है। तो ये हम एक चम्मच भर कर लेंगे। कैस्ट्रॉल ऑयल हमारे बालों के थिकनेस को बढ़ाने में हेल्प करता है। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आप कैस्ट्रॉल ऑयल का उपयोग करेंगे तो इसे डायरेक्ट आपको नहीं लगाना है, किसी न किसी चीज़ में आप इसे मिक्स करके अपने बालों में अगर आप लगाते हैं तो आपके बालों की जो थिकनेस है वो बढ़ जाती है। अब यहाँ पर हम ले ले रहे हैं कोकोनट ऑयल। तो कोकोनट ऑयल यहाँ पर हम दो चम्मच लेंगे। हाँ, अगर आप ऑयल लगाना पसंद नहीं करते हैं तो कोकोनट ऑयल को स्किप कर सकते हैं यहाँ पर, पर यहाँ पर आपको कैस्ट्रॉल ऑयल जो अरंडी का तेल है वो लेना कंपलसरी है। अब इन सारे चीज़ों को हम एक जार ले लेते हैं अपना मिक्सर का और उसमें हम डालेंगे इसे। तो इस तरह से इसे आपको डाल लेना है और बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेना है। इसे हम एकदम चिकना पीस लेंगे। इसमें आपको और पानी ऐड नहीं करना है, बस इन्हीं चीज़ों को आपको एकदम चिकना पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे पीस लिया है, क्योंकि प्याज में भी जूस होता है, एलोवेरा में भी जूस होता है, तो ये इस तरह से आपको कुछ बन के मिलेगा। अब एक कटोरी हमें ले लेना है। तो जिस कटोरी पे हमने प्याज और एलोवेरा कट किया हुआ था, ऑयल डाले हुए थे, उसी बॉल को आपको ले लेना है। और यहाँ पर मैं नेट का कपड़ा ले रही हूँ, आप या तो सूती का कपड़ा भी ले सकते हैं। तो हम इसे कपड़े से ही छानेंगे ताकि क्या है, इसे हम दबा दबा के छानेंगे तो जो भी इसका जूस है वो अच्छे से निकलेगा। और इससे अगर हम छन्नी से छानते हैं तो उतना अच्छे से इसका जो जूस है वो निकल नहीं पाता है।
तो आप इसे कोशिश करेंगे किसी सूती के कपड़े से ही इसे आप छान लें। तो इस तरह से मैं इसे छान के इसका जितना भी जूस है उसे मैं बाहर निकाल ले रही हूँ। तो इस तरह से दबा के हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो मेरा जूस है वो यहाँ पर मिल गया है। अब इसे हम अपने बालों पे अप्लाई करेंगे। तो इसमें या तो आप कॉटन का जो बॉल है वो डिप करके अपने जड़ों पे, बालों की जड़ों पे बहुत अच्छे से लगाएं और इसे आप हफ्ते में दो बार यूज़ करें। फिर कुछ ही महीनों में आप देखेंगे आपका hair growth होना शुरू हो जाएगा, हेयर फॉल होना टोटली बंद हो जाएगा। तो आप इसे इस्तेमाल करें। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for.